Welcome to study 24 Udaipur. आज 5 सितंबर 2022 शिक्षक दिवस है। आप सभी को सबसे पहले शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। बहुत दिन हो गए थे वीडियो नहीं बना पा रहा था, तो सोचा आज के दिन एक वीडियो जो है आप लोगों के लिए ज़रूर बनाना चाहिए। तो चलिए कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है जिससे इस वीडियो में हम सोल्व करने वाले हैं। Micro Economics आपकी जो व्यष्टि अर्थशास्त्र है उसके लगभग 30 मल्टीपल चॉइस को क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो में हम सोल्व करेंगे। सबसे पहला देखिए, उत्पादन संभावना वक्र किस ओर ढालू होता है। ठीक है, जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व होता है उसका स्लोप अगर हम देखें, देखिए प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व का जो शेप है वो आपका इस तरीके से बनता है और इसका जो स्लोप है, इस स्लोप को हम एक तरह से क्या कह सकते हैं, डाउनवर्ड स्लोप कह सकते हैं, नीचे की ओर गिरता हुआ कह सकते हैं, ऋणात्मक ढाल कह सकते हैं, नेगेटिव स्लोप कह सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन हमारा हो जाएगा फर्स्ट वाला। ठीक है, जो उत्पादन संभावना वक्र है वो ऊपर से नीचे की ओर ढालू होता है, ऋणात्मक ढाल होता है, नेगेटिव या डाउनवर्ड स्लोप हम कह सकते हैं। अगला देखिए सेकंड, यदि उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु के नतोदर हैं तो सीमांत अवसर लागत होगी। देखिए उत्पादन संभावना वक्र का आकार अभी मैंने आपको बताया था। उत्पादन संभावना वक्र जो पीपीसी वक्र हमारा होता है इस आकार का होता है और इस आकार को हम क्या कहते हैं, नतोदर कहते हैं। इंग्लिश में इसको हम कहते हैं कॉनकेव। और कॉनकेव होने का जो रीजन है, क्योंकि देखिए जब एक वस्तु का उत्पादन बढ़ाया जाता है तो दूसरी वस्तु के उत्पादन में कमी करनी पड़ती है और इस दर को हम क्या कहते हैं, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, उसको हम कहते हैं सीमांत अवसर लागत। और जब ये सीमांत अवसर लागत बढ़ती हुई होगी तभी क्या होगा, इसका जो शेप है, आकार है वो कैसा होगा, कॉनकेव होगा, नतोदर होगा। तो नतोदर होने का जो कारण है वो क्या हो गया है कि जो सीमांत अवसर लागत है वो एक तरह से क्या होती है, बढ़ती हुई होती है। तो करेक्ट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन हमारा फर्स्ट। जो उत्पादन संभावना वक्र पीपीसी है वो कॉनकेव होता है। क्या रीजन है, जो एमओसी है सीमांत अवसर लागत है वो क्या होती है, बढ़ती हुई।
अगला देखिए, यदि सीमांत अवसर लागत स्थिर है, ठीक है, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो है अगर वो कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या हो गया कि जब एमओसी कांस्टेंट होगी तो जो पीपीसी कर्व हमारा है, उत्पादन संभावना वक्र का जो आकार है वो कैसा बनेगा, एक स्ट्रेट लाइन होगा, एक सरल रेखा के रूप में होगा, सीधी रेखा हम कह सकते हैं। तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा सेकंड। अगला है, उत्पादन के कितने साधन होते हैं? ठीक है, उत्पादन के मुख्य रूप से पांच साधन हम कह सकते हैं। ठीक है, करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड। ठीक है, पांच साधन कौन कौन से होते हैं? भूमि, पूंजी, श्रम, साहस और उद्यम। ठीक है, तो ये पांच उत्पादन के मुख्य रूप से साधन होते हैं। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पांच। अगला देखिए, संसाधनों की किफायत से क्या अभिप्राय है? ठीक है, संसाधनों की किफायत का मतलब क्या हो गया, किफायत का अभिप्राय हो जाएगा आपका कि जो उत्पादन के संसाधन है, जो सीमित मात्रा में संसाधन पाए जाते हैं, उनका अच्छे तरीके से प्रयोग करें। ठीक है, कम मात्रा में प्रयोग करके अधिक मात्रा में उत्पादन करना, या यूं कह सकते हैं कि साधनों का बुद्धिमत्तापूर्ण प्रयोग करना एक तरह से क्या कहलाता है, संसाधनों की किफायत। फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला है, दुर्लभता से क्या अभिप्राय है? ठीक है, दुर्लभता, स्केरसिटी। ठीक है, दुर्लभता का मतलब क्या हो गया कि कोई भी संसाधन साधन जब अर्थव्यवस्था में सीमित मात्रा में पाया जाता है, कम मात्रा में पाया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, दुर्लभ कहते हैं। और कम मात्रा में पाए जाने का मतलब क्या हो गया, उसकी जो पूर्ति है वो क्या होगी, कम होगी। ठीक है, मांग की तुलना में पूर्ति क्या होती है, कम होती है। तो ये ऑप्शन अगर हम देखें यहाँ पे, मांग की अपेक्षा संसाधनों की अधिकता, ये दुर्लभता को नहीं दर्शाएगा। मांग की अपेक्षा संसाधनों की जो कमी होती है, सेकंड ऑप्शन आप देखोगे, ये दुर्लभता को एक तरह से दर्शाता है। अगला देखिए, विकास का अर्थशास्त्र किसका अध्ययन करता है? ठीक है, विकास के अर्थशास्त्र की अगर हम बात करें तो संसाधनों का विकास, ऑप्शन हमारा हो जाएगा तीसरा। अगला देखिए, समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण होता है। ठीक है, देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में अगर हम बात कर रहे हैं तो जो निजी व्यक्ति होते हैं, पूंजीपति होते हैं, उनका उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण होता है। जब हम समाजवादी अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो उत्पादन के साधनों पर जो नियंत्रण होता है वो किसका होता है, सरकार का होता है। और मिश्रित अर्थव्यवस्था में उत्पादन के जो साधन होते हैं उस पर नियंत्रण किसका होता है, निजी व्यक्तियों का भी होता है, सरकार का भी होता है, दोनों का सह अस्तित्व होता है।
अगला देखिए, निम्न में से किस पर आर्थिक समस्याओं का ढांचा खड़ा है? ठीक, किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर हम देखें तो जो प्रमुख केंद्रीय समस्याएं पाई जाती हैं, आर्थिक समस्या उत्पन्न होने का जो कारण है वो एक तरह से क्या है कि किसी भी समाज में अर्थव्यवस्था में उत्पादन के जो संसाधन हैं वो सीमित मात्रा में पाए जाते हैं, जबकि वहां के लोगों की जो आवश्यकता है होती है वो अनंत होती हैं, असीमित होती हैं। तो आवश्यकताओं की असीमितता और सीमित संसाधनों के कारण एक तरह से आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है। तो करेक्ट आंसर हमारा कौन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी, ए और बी दोनों सही है। अगला है, आर्थिक क्रियाओं के निम्न में से कौन से प्रकार हैं? ठीक है, आर्थिक क्रियाएं कौन कौन सी होती हैं? उत्पादन, उपभोग, विनिमय, वितरण, राजस्व। लेकिन यहाँ पे उपभोग और उत्पादन दो लिखा हुआ है, तो ये दोनों एक तरह से आर्थिक क्रियाएं हैं। Correct answer option C, A और बी दोनों। अगला है, व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? Micro Economics की अगर हम बात कर रहे हैं तो इनमें से हम किसकी स्टडी करेंगे? सबसे पहले आपका लिखा हुआ है व्यक्तिगत परिवार, व्यक्तिगत कार्य, व्यक्तिगत उद्योग या उपरोक्त सभी। तो देखिए इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होना चाहिए? ऑप्शन होना चाहिए तीसरा, व्यक्तिगत उद्योग का जो अध्ययन है वो किसके अंतर्गत किया जाएगा? व्यष्टि अर्थशास्त्र में। ठीक है, हम व्यष्टि अर्थशास्त्र में किसी एक परिवार के बारे में हम अध्ययन नहीं करेंगे, किसी एक व्यक्ति के द्वारा जो कार्य किया जा रहा है उसका अध्ययन हम नहीं करेंगे। ठीक है, हम किसका अध्ययन कर सकते हैं? कोई व्यक्तिगत उद्योग है उसका अध्ययन जो है वो व्यष्टि अर्थशास्त्र का भाग होगा। अगला है, उत्पादन के निम्न में से कौन से साधन है? भूमि, उद्यम, पूंजी। ठीक है, सारे उत्पादन के साधन हैं। अगला है, अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं कौन कौन सी हैं? तो यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए मुख्य रूप से अर्थव्यवस्था की तीन केंद्रीय समस्याएं होती हैं। उत्पादन क्या एवं कितना किया जाए, उत्पादन कैसे किया जाए, और तीसरी उत्पादन किसके लिए किया जाए। इसके अलावा जैसे उत्पादन के साधनों का आवंटन, उत्पादन के साधनों का कुशलतम प्रयोग कैसे किया जाए, अर्थव्यवस्था का विकास कैसे किया जाए, ये भी केंद्रीय समस्याओं के अंतर्गत ही आते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन हमारा हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है, तो बिल्कुल सही है, अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान भी है। अर्थशास्त्र का सरोकार दुर्लभता की अवस्था में व्यक्तिगत एवं सामाजिक चयन से है, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन ए एवं बी।
अगला देखिए, किसी भी अर्थव्यवस्था में कितनी केंद्रीय समस्याएं होती हैं? तो मुख्य रूप से अगर पूछा जाए तो देखिए केवल तीन केंद्रीय समस्या होती हैं, उत्पादन क्या एवं कितना किया जाए, उत्पादन कैसे किया जाए और उत्पादन किसके लिए किया जाए। तो मुख्य रूप से तीन केंद्रीय समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अगला है, बाजार की निम्न में से कौन सी विशेषता है? ठीक है, तो बाजार जो होता है वो किसी क्षेत्र के साथ में संबंधित किया जाता है, उसके क्रेता और विक्रेता कहाँ तक फैले हुए हैं, किसी सीमित क्षेत्र में हैं, पूरे राज्य में फैले हुए हैं, राष्ट्रीय स्तर पर फैले हुए हैं या विदेशों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैले हुए हैं, ये देखा जाता है। क्रेताओं और विक्रेताओं की स्थिति, वस्तु का जो मूल्य है, ठीक है, वस्तु जो होगी उसको एक किसी कीमत पर बेचा जाएगा। तो ये सारी बातें जो है वो बाजार में देखने को मिलती हैं। उपयुक्त सभी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला है एकाधिकृत प्रतियोगिता, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की जो कंसेप्ट है, धारणा है, वो किसके द्वारा दिया गया है? चैम्बरलिन के द्वारा। और देखिए जब हम अपूर्ण प्रतियोगिता की बात करते हैं, इम्परफेक्ट कंपटीशन का जो कंसेप्ट वो दिया था श्रीमती जॉन रॉबिन्सन ने। अगला देखिए, किस बाजार में सीमांत आगम कीमत के बराबर होता है? मार्जिनल रेवेन्यू जो होता है वो प्राइस के बराबर होता है किस मार्केट में? तो देखिए जब हम परफेक्ट कंपटीशन, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की बात करते हैं तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में वस्तु की जो कीमत होती है वो और एआर, औसत आगम और सीमांत आगम, ये सब क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो औसत आगम जो होता है वो किसको दर्शाता है? वस्तु की कीमत को दर्शाता है। तो वस्तु की कीमत और सीमांत आगम या एआर आर जो है वो कहाँ पे बराबर होते हैं, किस बाजार में बराबर होते हैं? पूर्ण प्रतियोगिता में, परफेक्ट कंपटीशन में। अगला है बाजार की स्थिति जिसमें वस्तु का केवल एक विक्रेता होता है। ठीक है, जब किसी वस्तु को बेचने वाला केवल एक ही विक्रेता होगा तो उस बाजार को हम क्या कहेंगे? मोनोपोली मार्केट कहेंगे। और उस वस्तु की बाजार में कोई निकट स्थानापन्न उपलब्ध नहीं होती है, क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं होता है। अगला है एकाधिकारी से आशय है। ठीक है, मोनोपोली क्या होता है? जो किसी वस्तु का केवल सिंगल सेलर है, एक ही उत्पादक होता है, उसके द्वारा जो वस्तु बनाई जा रही है उसकी कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होनी चाहिए, निकट स्थानापन्न वस्तु उपलब्ध नहीं होनी चाहिए और बाजार में नई फर्मों का जो प्रवेश है वो कठिन या प्रतिबंधित होता है। ये सारी विशेषताएं कहाँ पे देखने को मिलती हैं? मोनोपोली मार्केट में। तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा डी। अगला देखिए, एकाधिकारी फर्म निर्धारित कर सकती है।
देखिए, एकाधिकारी फर्म की अगर हम बात करें तो एकाधिकार में किसी वस्तु का केवल एक ही उत्पादक होता है, इसलिए वस्तु की कीमत भी उसी के द्वारा निर्धारित की जाती है। इसलिए जो एकाधिकारी होता है वो प्राइस मेकर होता है, कीमत निर्धारक होता है। और लेकिन दूसरी बात ये होती है कि उसके द्वारा जो कीमत निर्धारित की जाएगी उस कीमत पर वो जो मात्रा बेचना चाहे उतनी मात्रा वो बेच नहीं पाएगा। मतलब कहने का ये है कि वो या तो वस्तु की कीमत निर्धारित कर सकता है या फिर कितनी मात्रा वो बेचना चाहेगा ये निर्धारित कर सकता है। दोनों को वो एक साथ निर्धारित नहीं कर सकता है कि अगर वो वस्तु की कीमत दस रुपए रखें और उसकी सौ इकाइयां बिक जाए, दोनों को वो एक साथ निर्धारित नहीं कर सकता है। वो क्या निर्धारित कर सकता है, या तो वो उस वस्तु की सौ इकाइयां बेचनी है या फिर जो वस्तु है उसकी कीमत वो कितनी रखेगा, दस रुपए रखेगा। दोनों में से वो एक को निर्धारित कर सकता है, दोनों को एक साथ निर्धारित नहीं कर सकता है। तो तीसरा ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होना चाहिए। अगला देखिए, बाजार मांग और बाजार पूर्ति समान रहने पर, ठीक है, ये हमारा बाजार मांग वक्र है, ये बाजार पूर्ति वक्र है, और जब दोनों समान होते हैं तो उस समय जो कीमत होती है उसको हम क्या कहते हैं, संतुलित कीमत कहते हैं, इक्विलिब्रियम प्राइस कहते हैं। तो ये आपका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन के साथ में, ठीक है। बाजार मांग और बाजार पूर्ति समान रहने की जो स्थिति है वो संतुलन कीमत के बराबर होती है, उसको प्रदर्शित करती है। अगला है, निम्न में से कौन से बाजार, बाजार का कौन सा स्वरूप कीमत निर्धारक होता है। ठीक है, देखिए कीमत निर्धारक की अगर हम बात कर रहे हैं तो यो अल्पाधिकार बाजार भी हो सकता है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन भी हो सकता है, मोनोपोली भी हो सकता है, लेकिन केवल जो एकाधिकार बाजार होता है उसमें वस्तु की कोई निकट स्थानापन्न वस्तु बाजार में उपलब्ध नहीं होती है, दूसरा कोई उत्पादक नहीं होता है, इसलिए जो एकाधिकारी होता है, जो मोनोपोली मार्केट होता है, उसको प्राइस मेकर भी कहा जाता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन आपका हो जाएगा फर्स्ट। और जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट होता है, पूर्ण प्रतियोगिता होता है, उसको हम क्या कहते हैं, प्राइस टेकर। ठीक है, हिंदी में इसको हम कहेंगे कीमत स्वीकारक होता है। पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म कीमत निर्धारित नहीं करती, कौन निर्धारित करता है, उद्योग। जहां पे वस्तु की मांग और पूर्ति बराबर होती है वहां पे कीमत का निर्धारण होता है और उस कीमत को फर्म स्वीकार करती है। अगला है, बाजार का वर्गीकरण किया जा सकता है, समय के आधार पर भी कर सकते हैं, क्षेत्र के आधार पर भी कर सकते हैं, प्रतियोगिता के आधार पर भी कर सकते हैं। ऑप्शन हमारा हो जाएगा डी।
अगला देखिए, प्रतियोगिता के आधार पर बाजार को कितने प्रकारों में विभक्त किया गया है? ठीक है, प्रतियोगिता के आधार पर अगर हम बाजार देखें तो एक तो आपका हो जाएगा पूर्ण प्रतियोगिता बाजार, दूसरा हो जाएगा आपका अपूर्ण प्रतियोगिता बाजार और तीसरा हो जाएगा एकाधिकार बाजार। तो तीन भागों में हम बांट सकते हैं, ऑप्शन हमारा डी। अगला है, अल्पाधिकार बाजार वह संरचना है जिसमें, ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि जो ओलिगोपोली मार्केट है उसमें क्या विशेषता आपको देखने को मिलती है। अनेक क्रेता विक्रेता, large number of buyers and sellers, नहीं। ठीक है, देखो जो खरीदने वाले हैं वो तो ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो सेलर्स होंगे वो क्या होंगे, कम होंगे, तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है। दूसरा है अनेक क्रेता एक विक्रेता, large number of sellers and single seller, ये भी नहीं हो सकता है। तीसरा है एक विक्रेता अनेक क्रेता, single seller and more buyers, ठीक है, ये स्थिति भी नहीं हो सकती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, ओलिगोपोली मार्केट में अल्पाधिकार बाजार में क्या होता है, किसी वस्तु के जो सेलर होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, फ्यू सेलर्स हम कह सकते हैं। ठीक है, विक्रेताओं की संख्या क्या होती है, कम होती है। ठीक है, किसी वस्तु के कम या विक्रेताओं की जो संख्या है वो अल्प मात्रा में अगर विक्रेता होते, कुछ सेलर अगर होंगे, कुछ विक्रेता होंगे, उस मार्केट को हम क्या कहेंगे, अल्पाधिकार। और उनमें एक तरह से क्या होती है, पारस्परिक निर्भरता पाई जाती है। अगला है, किसी बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता अथवा पूर्ण बाजार की अनुपस्थिति पाई जाती है उसे कहते हैं। जब किसी बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता अथवा पूर्ण बाजार की अनुपस्थिति पाई जाती है तो ऐसे बाजार को हम क्या कहेंगे, अपूर्ण बाजार। ठीक है, जहां पे पूर्ण प्रतियोगिता नहीं है वो एक तरह से क्या होगा, अपूर्ण बाजार हो जाएगा। अगला है, निम्न कथनों पर विचार करें। पूर्ण प्रतियोगिता में क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है, पहला कथन हमारा बिल्कुल सही है। इसमें वस्तुएं समरूप होती है, होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है, ये भी बिल्कुल सही है। उत्पत्ति के साधनों में पूर्ण गतिशीलता पाई जाती है, यहाँ पे तीनों कथन सही है। ठीक है, तो निम्न कथनों पर विचार करके आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है, सारे कथन सही हैं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। और फिर अंतिम प्रश्न देखिए, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में मांग रेखा का स्वरूप क्या होता है। ठीक है, पूर्ण प्रतियोगिता की अगर हम बात करें तो जो डिमांड कर्व है वो कैसा होता है, तो डिमांड कर्व, जो ए आर वक्र होता है या जिसको हम प्राइस लाइन भी कह सकते हैं, कीमत रेखा भी कह सकते हैं, वो दर्शाता है। और पूर्ण प्रतियोगिता में जो ए आर वक्र है या मांग वक्र होता है वो एक्स अक्ष के समानांतर होता है इस तरीके से, ठीक है, जिसको हम कह सकते हैं ओ एक्स के पैरेलल होता है, ओ एक्स के समानांतर हम कह सकते हैं। तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा फर्स्ट। तो बस आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम और आपके जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, उनको हम सोल्व करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।